आज हम बात करेंगे, अगर आपने July 2024 Session में एडमिशन लिया है तो आपको College कब से जाना होगा, यानी कि क्लासेस के लिए आप College कब से जा सकते हैं और College जाना जरूरी है या फिर नहीं। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले मैं आपको कुछ जरूरी बातें बता देता हूँ, उसके बाद फिर हम क्लासेस के बारे में बात करेंगे। IGNOU में जब बच्चे एडमिशन लेते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपने ओपन यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है और ओपन यूनिवर्सिटी के बच्चों को ज़्यादातर सेल्फ स्टडी करनी पड़ती है, यानी कि खुद से पढ़ाई करना होता है। और वहीं हम बात करें क्लासेस के बारे में तो इसका जो है कुछ भी फिक्स नहीं रहता है। बहुत से बच्चे ये रहते हैं कि क्लासेस के भरोसे बैठे रहते हैं कि जब हमारा क्लास स्टार्ट होगा उसके बाद हम पढ़ाई करेंगे, तो आपको ऐसा नहीं करना है। अगर आपने IGNOU में एडमिशन लिया है इसका मतलब यह है कि आपने ओपन यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया है और ओपन यूनिवर्सिटी के बच्चों को ज़्यादातर खुद से पढ़ाई करनी पड़ती है। तो अगर आपको किताबें मिल गया है तो आप सेल्फ स्टडी पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, किताबें मिल गया है तो आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। और वही हम बात करें कि आपको College जाना होगा या फिर नहीं, तो College जाना जरूरी नहीं होता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपकी क्लासेस होती है तो आपको जाना है, अदरवाइज नहीं जाना है। और IGNOU में ये रहता है कि जो आपका क्लास रहता है वो ज़्यादा नहीं होता है, ज़्यादा से ज़्यादा दस होगा, पंद्रह होगा, यानी कि दस दिन होगा या फिर पंद्रह दिन होगा, और उसी में जो आपका सिलेबस है वो कंप्लीट करवा दिया जाएगा। और बहुत से ऐसे भी रीजनल सेंटर है जो कोई भी क्लास वगैरह आपको प्रोवाइड नहीं कराते हैं, आपको सेल्फ स्टडी ही करनी पड़ती है। तो अगर आपको किताबें मिल गया है तो आप सेल्फ स्टडी पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, खुद से पढ़ाई कीजिए। और इसके अलावा यह है कि मान लीजिए कि आप किताब को पढ़ते आपको कुछ समझ में नहीं आता है तो IGNOU के ऐसे बहुत से ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जहां से आप Lecture Videos को देख सकते हैं। तो उसके लिए आपको इस वाली Website पर आना होगा, ध्यान से देख लीजिए e gyan kosh dot A C dot in. यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पर नीचे देखेंगे तो यहाँ पर आपको ये बहुत से सोर्स मिल जाएंगे। जैसे कि IGNOU में ये रहता है कि Facebook पेज पर लाइव क्लासेस होते हैं तो उसका जो रिकॉर्डेड वीडियो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा जो स्वयं कोर्स है उसमें भी रिकॉर्डेड वीडियोस रहते हैं, तो आपका जो सब्जेक्ट है वो मैच होता है तो वीडियो आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके अलावा IGNOU के बहुत से youtube channel है, वहां पर जितने भी वीडियो दिए गए उनका लिंक यहाँ पर अपडेट किया गया, यहाँ से आप देख सकते हैं। साथ ही में IGNOU का चार स्वयं प्रभा टीवी चैनल है जिस पर लाइव क्लासेस होते रहते हैं, लाइव चलता रहता है, तो उनको भी आप देख सकते हैं। या फिर इन सब चीजों को अगर आपको एक्सेस करने में कोई प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इस प्ले लिस्ट को चेक कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने हर एक टॉपिक के बारे में यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिए गए सभी के बारे में डिटेल में बता रखा है कि किस तरीके से आप इनको एक्सेस कर सकते हैं। और बात करें हम क्लासेस के बारे में कि अगर कोई भी क्लास होता है तो उसको आप कहाँ से निकाल सकते हैं, यानी कि शेड्यूल वगैरह आपको कहाँ पर मिलेगा। तो अगर आपका कोई भी क्लास होता है तो इसका जो इन्फॉर्मेशन रहता है IGNOU में जो भी आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी रहता है, एडमिशन के वक्त आप जो भी ईमेल आईडी देते हैं उसी ईमेल आईडी पर आपको शेड्यूल प्रोवाइड करा दिया जाता है। या फिर आपको इस वाले पेज पर आना होगा, आपका जो भी रीजनल सेंटर है आप यहाँ पर चेक कीजिए। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि आपका रीजनल सेंटर रांची है तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। आपके रीजनल सेंटर का ऑफिशियल Website ओपन होगा और सभी Website में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा काउंसलिंग शेड्यूल, आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। तो अगर आपका कोई भी क्लास होता है तो इसका इन्फॉर्मेशन यहीं पर अपडेट किया जाता है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से पूरा जो काउंसलिंग का शेड्यूल है वो ओपन हो जाएगा, यानी कि क्लासेस का। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जिन्होंने भी July 2024 में एडमिशन लिया है किसी भी सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम में, जैसे कि बीसीए, एमसीए, एमबीए, तो यहाँ पर कुछ सब्जेक्ट का जो क्लास का शेड्यूल है वो अपडेट कर दिया गया है और इनमें से कुछ क्लास जा चुके हैं और कुछ आने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो पीडीएफ फाइल ओपन होगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन से तारीख को आपकी क्लासेस होने वाली है। यहाँ पर शेड्यूल दिया गया है, सात ही दिन होने वाले हैं, टाइमिंग दिया गया है, सब्जेक्ट कोड दिया गया है और देखेंगे तो ये ऑनलाइन होगा, जिसके लिए यहाँ पर एक गूगल मीट का लिंक दिया गया। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पर आप, अभी मैंने कैमरा और माइक को बंद कर रखा है तो इस तरीके से दिख रहा है। यहाँ आस्क टू ज्वाइन पर क्लिक करके आप क्लास में सीधा ही शामिल हो सकते हैं। यहाँ पर जो टाइम दिया गया उसी टाइम पर आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा। और कई बार ऑफलाइन शेड्यूल रहता है तो उसमें ये रहता है कि जो आपका स्टडी सेंटर रहता है वहां पर जाना होता है। और ध्यान रखिए स्टडी सेंटर पर भी जाना कंपलसरी नहीं होता है, ये आपके ऊपर है, जाना है तो जा सकते हैं, नहीं तो नहीं जाते हैं तो उससे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। यहाँ पर अटेंडेंस वगैरह नहीं लगता है। लेकिन अगर आपका प्रैक्टिकल होता है तो उसमें जाना कंपलसरी रहता है, उसमें आपके अटेंडेंस भी लगते हैं, तो प्रैक्टिकल रहता है तो उसके लिए आपको जाना होगा। तो लास्ट में आपको इतना ही कहना है कि अगर आपने IGNOU में एडमिशन लिया है, आपको किताबें मिल गया है, तो आप सेल्फ स्टडी पर ज्यादा ध्यान दीजिए, क्लासेस के भरोसे मत रहिए। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट इंस्टेंटली पाने के लिए आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।